नमस्कार दोस्तों, Priyanka The Kitchen Queen में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे राजस्थान स्पेशल बाटी बनाना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी सूजी, दो कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी देसी घी, वन टेबल स्पून अजवाइन, वन टेबल स्पून नमक। इसके अलावा हम लेंगे थोड़ा पानी। इसके बाद में बाटी के लिए हम सबसे पहले आटा लगा के तैयार करेंगे, जिसके लिए हम एक बड़े बर्तन में गेहूं का आटा डाल लेंगे, सूजी डाल लेंगे। अगर आप पैकेट के आटे की जगह चक्की के पिसे हुए मोटे आटे का इस्तेमाल करते हैं तो आप इसमें सूजी को स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसके अंदर अजवाइन डाल लेंगे, नमक डाल लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर चार पाँच टेबल स्पून तेल डाल लेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना अच्छे से हम इसके अंदर मोयन डालेंगे उतना ही अच्छी हमारी बाटियाँ बनके तैयार होंगी। इस प्रकार से हम पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में हम इसको इकट्ठा करके देखेंगे। इस प्रकार से हम इसको इकट्ठा करके देखेंगे। अगर ये अच्छे से इकट्ठा हो जाता है तो मोयन इसमें परफेक्ट है। इसके बाद में हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हार्ड आटा लगा के तैयार कर लेंगे। पानी हमें एक साथ ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका आटा लगा के तैयार कर लेंगे। अगर दोस्तों आपको किचन से रिलेटेड कोई भी सामान परचेज करना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप कोई भी सामान परचेज कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बाटी के लिए हमने यहाँ हार्ड आटा लगा के तैयार कर लिया है। बाटी के लिए हमें सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है। इसके बाद में हम इसको कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे। आटे को रखे हुए दस मिनट हो गई हैं। इसके बाद में हम इसको हल्का सा गूँथ लेंगे। इसके बाद में हम लेमन साइज में बाटी बना के तैयार करेंगे। इस प्रकार से हम थोड़ा थोड़ा लोई तोड़ेंगे और इसको गोल शेप दे देंगे। बाटी को हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना और ज़्यादा पतला भी नहीं रखना। अगर हम ज़्यादा बड़ी बाटी बना देंगे तो सीखने में टाइम भी लगेगा और अंदर से वो कच्ची भी रह सकती हैं। इसलिए हम इनको ज़्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे और ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे। इस प्रकार से पहले हम बाटियाँ बना के रख लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं इस प्रकार से हम सारी बाटियाँ बना के तैयार कर लेंगे। बाटी सेकने के लिए सबसे पहले हम एक पैन को हल्का सा गर्म करेंगे। पैन हल्का गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा घी डाल लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर जो हमने बाटियाँ बना के रखी हैं, वो इस प्रकार से डाल लेंगे या फिर सेट कर लेंगे। इसके बाद में हम इसको लो फ्लेम पे लगातार घुमाते हुए सेक लेंगे। इस प्रकार से हम इसको लो फ्लेम पे इस प्रकार से सेक लेंगे और इनको चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे। बीच बीच में हम इसके ऊपर घी अप्लाई करते जाएँगे और इनको अच्छे से सेक लेंगे। इनको हमें तब तक सेकना है, तब तक कि इनका चारों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन कलर ना आए। जैसे जैसे हमारी बाटियाँ सिकती जाएँगी, वैसे वैसे हम इनके ऊपर घी अप्लाई करते जाएँगे और इनको चारों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। अगर आप कम घी खाना पसंद करते हैं तो आप इसके ऊपर थोड़ा कम घी लगाएँ और इनको चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लें। इस प्रकार से एक स्पून से हम इसको घुमाते हुए चारों तरफ़ से सेक लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं, बाटियों में बहुत ही अच्छा कलर आने लगा है। इसके बाद में जो बाटी सिकती जाएगी हम उनको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। इसी प्रकार से हम बाकी की बची हुई बाटियाँ भी सेक के तैयार कर लेंगे। इसके बाद में हमने जो बाटियाँ सेक के रखी हैं, उनको हम चार पाँच मिनट के लिए घी में डाल के रखेंगे। घी में डाल के रखने से बाटियों के अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसके लिए हम पहले घी को मेल्ट कर लेंगे। घी मेल्ट करने के बाद में हम उसको बाउल में डाल के उसके अंदर बाटी डाल लेंगे और इसको चार पाँच मिनट रखे रहने देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं, हमने सारी बाटियाँ बना के तैयार कर ली हैं। ये बहुत ही शानदार बन के तैयार होती हैं। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बन के तैयार होती हैं। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। नहीं तो आप इसको इस प्रकार से भी बना के तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, इसको आप दाल के साथ सर्व कर सकते हैं। दाल के साथ ये बहुत ही शानदार लगती है। आप चाहें तो इसको चाय के साथ भी खा सकते हैं। चाय के साथ भी बाटी बहुत ही शानदार लगती हैं। सर्व करने से पहले लेकिन आपको इसको चार पाँच मिनट के लिए घी में डिप करके रखना है। अगर आप कम घी खाना पसंद करते हैं तो आप इसको वैसे भी खा सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप भी इस रेसिपी को एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।